नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में होमगार्ड के चौदह सौ अठहत्तर पदों पर भर्तियाँ। Jharkhand home defence corps Dhanbad ने ग्रामीण और शहरी क्षेत्र में होमगार्ड के विभिन्न पदों की भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। इन पदों पर भर्ती में आवेदन को इच्छुक अभ्यर्थी जिला कमांडेंट Jharkhand होमगार्ड धनबाद से आवेदन फॉर्म प्राप्त कर सकते हैं। बता दें, इस वैकेंसी के तहत होमगार्ड के कुल चौदह सौ अठहत्तर पदों पर योग्य अभ्यर्थी का चयन किया जाएगा। आपको बता दें कि Jharkhand होमगार्ड भर्ती 2023 के लिए आवेदन प्रक्रिया 18 फरवरी से शुरू हो चुकी है। इच्छुक अभ्यर्थी 17 मार्च 2023 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। Jharkhand होमगार्ड वैकेंसी का नोटिफिकेशन जिला प्रशासन की वेबसाइट dhanbad dot N I C dot in पर भी उपलब्ध है। बता दें, Jharkhand की इस वैकेंसी से कुल चौदह सौ अठहत्तर पदों पर योग्य अभ्यर्थी का चयन किया जाना है। इनमें से छह सौ अड़तीस पद ग्रामीण इलाकों के लिए, वहीं 840 पद शहरी इलाकों के लिए है। Jharkhand में होली के दिन मौसम में बदलाव देखने को मिल सकता है। इस दिन बादल छाने के साथ कुछ जगहों पर गरज के साथ छिटपुट बारिश की संभावना मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi ने जताई है। इससे तापमान में एक से दो डिग्री की गिरावट दर्ज आएगी। इससे बढ़ रही गर्मी से लोगों को राहत भी मिलेगी। हालांकि छिटपुट बारिश कुछ मिनटों की होगी, लेकिन इसके साथ आने वाली तेज हवा मौसम को खुशनुमा बना देगी। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi के अनुसार सात मार्च से ही राज्य के कुछ भागों में बादल छाए रहेंगे। इस दौरान हल्की बारिश की संभावना है। वहीं 8 मार्च को ही Jharkhand समेत पूरे देश में होली मनाई जाएगी। Jharkhand में नियोजन नीति पर सियासत गर्म। Jharkhand में नियोजन नीति को लेकर एक बार फिर सियासत गर्म है। Hemant सरकार की ओर से नियोजन नीति में किए गए संशोधन को विपक्ष उनकी विफलता मान रही है। वहीं इन मुद्दे को लेकर विपक्ष Hemant सरकार पर लगातार निशाना साध रहे हैं। विधानसभा बजट सत्र के छठे दिन भाजपा विधायकों ने असेंबली के अंदर और बाहर जमकर प्रदर्शन किया। बता दें, राज्य सरकार के द्वारा नियोजन नीति में किया गया संशोधन भले ही उनकी मजबूरी रही हो, लेकिन विपक्ष इसे सरकार की विफलता के रूप में देख रही है। यही वजह है कि Jharkhand विधानसभा के छठे दिन सदन की कार्यवाही शुरू होने से ठीक पहले भारतीय जनता पार्टी के विधायकों ने विधानसभा परिसर में जमकर प्रदर्शन किया। हाथों में तख्तियां लिए सरकार के इस निर्णय का विरोध कर रहे भाजपा विधायकों ने कहा है कि सरकार के कथनी और करनी में अंतर होने की वजह से यहां के छात्र नौकरी की तलाश में दर दर भटक रहे हैं। एक बार फिर सरकार के द्वारा अपनी ही नियोजन नीति में संशोधन की गई, जिससे Jharkhand के बेरोजगार छात्रों का अहित होगा।
तमिलनाडु में फंसे प्रवासी श्रमिकों के लिए हेल्पलाइन जारी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर तमिलनाडु में प्रवासी श्रमिकों की स्थिति की जानकारी लेने के लिए Jharkhand पुलिस और श्रम विभाग के अधिकारियों का एक प्रतिनिधिमंडल तमिलनाडु पहुंच चुका है। बता दें, प्रतिनिधिमंडल ने दौरा कर तमिलनाडु सरकार के अधिकारियों और प्रवासी श्रमिकों से बातचीत कर वास्तु स्थिति का जायजा लिया। प्रतिनिधिमंडल को वहां के अधिकारियों द्वारा बताया गया है कि एक पुराने मामले के तथाकथित घटना का वीडियो सोशल मीडिया द्वारा वायरल किया गया। अधिकारियों ने कहा, प्रवासी श्रमिकों की सुरक्षा तमिलनाडु सरकार के लिए सर्वोपरि है। प्रतिनिधिमंडल को यह भी बताया गया कि सावधानी बरतते हुए उत्तर की दिशा में जाने वाली ट्रेनों में आरपीएफ के अतिरिक्त बल को तैनात करने का निर्देश भी तमिलनाडु सरकार द्वारा दिया गया है। बता दें, तमिलनाडु पुलिस द्वारा जारी हेल्पलाइन नंबर जीरो चार सौ इक्कीस बाईस जीरो तैंतीस एक नौ, दूसरा नंबर चौरानवे अंठानवे दस तेरह डबल जीरो, वहीं तीसरा चौरानवे जीरो इक्यासी जीरो तेरह बीस, वहीं Jharkhand प्रवासी कंट्रोल रूम का नंबर चौरानवे सत्तर तेरह पच्चीस इक्यानवे, दूसरा नंबर चौरानवे इकतीस तैंतीस चौंसठ सत्ताईस, वहीं तीसरा नंबर चौरानवे इकतीस तैंतीस तिरसठ अंठानवे, चौरानवे इकतीस तैंतीस चौंसठ बहत्तर, चौरानवे इकतीस तैंतीस चौंसठ बत्तीस जारी किया गया है। बर्ड फ्लू से मरी मुर्गियों के लिए मिलेगा मुआवजा, कृषि मंत्री। Jharkhand के कृषि मंत्री श्री बादल ने बोकारो में बर्ड फ्लू से मुर्गियों की मौत पर पशुपालकों को मुआवजा देने की घोषणा की है। उन्होंने कहा है कि हाल के दिनों में बोकारो जिले से मुर्गियों के मरने की सूचना आई थी। विभाग द्वारा मृत मुर्गियों के नमूनों को जांच के लिए भारत सरकार द्वारा चिन्हित कोलकाता एवं भोपाल लेबोरेटरी में भेजा गया था। वहां से मुर्गियों की मौत बर्ड फ्लू से होने की पुष्टि की गई। इसके बाद सरकार ने निर्णय लिया है कि मुर्गी पालक को उसका मुआवजा मिलेगा। कृषि मंत्री बादल ने कहा है कि बर्ड फ्लू मुर्गियों एवं घरेलू पक्षियों में होने वाली एक घातक संक्रामक विषाणु जनित रोग है और मनुष्यों में भी इसके संक्रमण का खतरा रहता है, लेकिन मनुष्यों में संक्रमण का अभी तक कोई भी केस राज्य में नहीं आया। उन्होंने कहा है कि भारत सरकार द्वारा निर्धारित कार्य योजना के तहत रोग के नियंत्रण के लिए कार्रवाई करते हुए विभाग द्वारा बीमारी फैलने के स्थान से एक किलोमीटर के दायरे में सभी मुर्गियों का वैज्ञानिक ढंग से निस्तारण कर दिया गया है। Jharkhand विधानसभा परिसर में मंत्रियों विधायकों ने खेली होली। पंचम विधानसभा के एकादश सत्र की कार्यवाही समाप्त होने के बाद Jharkhand विधानसभा परिसर में मंत्रियों विधायकों ने जमकर होली खेली। विधानसभा परिसर में आयोजित होली मिलन समारोह में विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, विधायक प्रदीप यादव, राजेश कच्छप, इरफान अंसारी, शिल्पी नेहा तिर्की एवं अन्य मौजूद थे। इस अवसर पर सभी नेताओं ने एक दूसरे पर फूलों की बारिश की, एक दूसरे को अबीर गुलाल लगाकर होली के त्यौहार की बधाई एवं शुभकामनाएं दी। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने समस्त Jharkhand वासियों को पवित्र त्यौहार होली की बधाई एवं शुभकामनाएं दी है।
होली से पहले Jharkhand के 12 जिलों में होगी बारिश। Jharkhand में 8 मार्च को होली का त्यौहार मनाया जाएगा। इसके पहले राज्य के एक दर्जन जिलों में बारिश होने का अनुमान है। मौसम विभाग ने यह जानकारी दी है। मौसम विभाग के मुताबिक 6 मार्च को होलिका दहन के बाद 7 और 8 मार्च को राजधानी Ranchi, पलामू, गढ़वा, लातेहार, लोहरदगा, गुमला समेत कम से कम 12 जिलों में कहीं कहीं मेघ गर्जन के साथ हल्के दर्ज की बारिश होने की संभावना है। Ranchi के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट के पास स्थित मौसम केंद्र ने मौसम का जो पूर्वानुमान जारी किया है, इसमें बताया गया है कि 8 मार्च को Jharkhand के पूर्वी, दक्षिणी, पश्चिम तथा इससे सटे मध्य भागों में कहीं कहीं गर्जन के साथ हल्के दर्ज की वर्षा हो सकती है। अर्जुन मुंडा के घर पर मरी मुर्गियों में बर्ड फ्लू की पुष्टि। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा के Ranchi स्थित घर में मरी मुर्गियों में बर्ड फ्लू होने की पुष्टि हुई है। राजधानी में बर्ड फ्लू होने की इस वर्ष पहली बार पुष्टि हुई है। इससे पहले बोकारो स्थित पशुपालन विभाग के सरकारी फार्म में बर्ड फ्लू होने की पुष्टि हुई है। वहां की सभी मुर्गियों को मार दिया गया है। आसपास के इलाकों को सर्विलेंस में रखा गया है। पशुपालन विभाग ने इससे संबंधित निर्देश भी जारी किया है। बता दें, पशुपालन विभाग के निर्देशक चंदन कुमार ने श्री मुंडा के घर में बर्ड फ्लू होने की पुष्टि की है। चतरा में जंगली फल खाने से सत्ताईस छात्र बीमार, मंत्री पहुंचे अस्पताल। Jharkhand के सीमांचल जिला चतरा के राजपुर थाना क्षेत्र के पकरी गांव में शनिवार को जंगली फल खाने से एक स्कूल के करीब सत्ताईस छात्र बीमार हो गए। समाचार एजेंसी की एक रिपोर्ट की ओर से मिली जानकारी के अनुसार जंगली फल खाने के बाद बीमार पड़े इन सत्ताईस छात्रों को चतरा के सदर अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया। आलम यह है कि इस घटना की सूचना मिलने के बाद Jharkhand में Hemant सरकार के श्रम मंत्री और चतरा विधानसभा क्षेत्र के विधायक सत्यानंद भोक्ता ने स्वास्थ्य केंद्र का दौरा किया और बीमार छात्रों की कुशलक्षेम पूछी। देवघर के पचास हजार लाभुकों को जल्द मिलेगा पीएम आवास। केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय के निर्देश पर देवघर जिले के ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले अड़तालीस हजार दो सौ दो गरीबों की सूची प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ देने के लिए तैयार की गई है। पीएम आवास योजना के तहत आवास प्लस में कुल अड़तालीस हजार दो सौ दो गरीबों की सूची तैयार की गई। अभी तक जितने भी गरीब परिवार हैं जिन्हें पीएम आवास योजना के तहत लाभ नहीं मिला है, उन लोगों को आवास प्लस योजना का लाभ दिया जाना है। गुमला में नाबालिग से सामूहिक दुष्कर्म, चार आरोपी गिरफ्तार। गुमला जिला अंतर्गत घाघरा थाना क्षेत्र में नाबालिग के साथ सामूहिक दुष्कर्म का मामला प्रकाश में आया है। मामला सारांगो पंचायत का है। पंचायत की एक नाबालिग 27 फरवरी की सुबह अपने गांव के बगल में स्थित तालाब में नहाने के लिए गई थी। इसी दौरान चार युवक अचानक तालाब के पास पहुंचे और लड़की का मुंह दबाकर उसे बगल स्थित झाड़ी में ले गए। इसके बाद चारों ने बारी बारी से दुष्कर्म किया है।
कोडरमा की पार्वती और पूजा को मिला सम्मान। कोडरमा जिले की दो महिलाओं को शनिवार 4 मार्च 2023 को नई दिल्ली में आयोजित कार्यक्रम में देश स्तर पर सम्मान मिला है। जल शक्ति अभियान के तहत कैच the rain में कोडरमा प्रखंड की जरगा पंचायत के कंझाटाण की पार्वती देवी को, वहीं सिंगल यूज प्लास्टिक मुक्त ग्राम में मरकच्चो के अरकोसा की पूजा देवी को सम्मान प्राप्त हुआ है। पार्वती को जहां राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सम्मानित किया, वहीं पूजा को जल शक्ति मंत्रालय के मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने सम्मान दिया है। Jharkhand में विकसित होंगे 527 पीएम श्री स्कूल। राज्य में prime minister school of rising India योजना के तहत पुराने 527 स्कूल पीएम श्री स्कूल के रूप में विकसित होंगे। इन स्कूलों में वे सारी सुविधाएं बहाल की जाएंगी जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2022 में अनिवार्य की गई। बता दें, प्रत्येक स्कूल पर लगभग दो करोड़ रुपए खर्च होंगे, जिसमें 60 प्रतिशत राशि केंद्र सरकार देगी, जबकि 40 प्रतिशत राशि राज्य सरकार वहन करेगी। राज्य सरकार इसके लिए केंद्र के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर करेगी। राज्य सरकार के वित्त एवं विधि विभाग ने इकरारनामे के प्रारूप पर अपनी सहमति प्रदान कर दी है। इस पर कैबिनेट की स्वीकृति लेकर राज्य सरकार एमओयू पर हस्ताक्षर करेगी। बर्ड फ्लू को लेकर Ranchi में हाई अलर्ट जारी। राजधानी Ranchi में बर्ड फ्लू के दहशत से पशुपालन विभाग और जिला प्रशासन अलर्ट मोड में आ गया है। Ranchi में पूर्व मुख्यमंत्री और केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा के सरकारी आवास परिसर में 25 से 26 फरवरी से मुर्गियों के मरने के मामले में अब बर्ड फ्लू की पुष्टि हो गई है, जिसके बाद पूरे इलाके को सेंसिटिव जोन बना दिया गया है। जिला प्रशासन से मिली जानकारी के अनुसार जहां बर्ड फ्लू का केस मिला है, उसके एक किलोमीटर के रेडियस में जो भी मुर्गियां हैं सभी को मारा जाएगा। साथ ही 10 किलोमीटर के रेडियस में मुर्गियों और अंडे की बिक्री पर रोक लगा दी गई है। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा के Ranchi स्थित आवास पर तैनात गार्ड ने बताया कि अचानक मुर्गियां मरने लगी थी। जमकर खाइए मुर्गा वाले स्वास्थ्य मंत्री का बयान। Ranchi में बर्ड फ्लू की पुष्टि के बाद जहां पशुपालन विभाग और सरकार रोकथाम के उपाय कर रही है, वहीं राज्य के स्वास्थ्य मंत्री ऐसे समय में अपने बयान को लेकर सुर्खियों में हैं। उन्होंने कहा है कि ऐसे समय में लोगों को जमकर मुर्गा खाना चाहिए। बता दें, एक तरफ राज्य में बर्ड फ्लू तेजी से फैल रहा है जो सरकार के लिए चिंता का विषय है, वहीं दूसरी तरफ सरकार के ही स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता कहते हैं कि बर्ड फ्लू के समय जमकर मुर्गा खाना चाहिए। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता का यह बयान उस समय में आया है जब बोकारो के बाद Ranchi में बर्ड फ्लू के मामले प्रकाश में आए हैं और इसको लेकर पशुपालन विभाग चिंतित है। सीएपीएफ में आईजी प्रमोट होने वाली देश की पहली आदिवासी महिला उषा किरण Jharkhand के लिए गर्व की बात है। बता दें, यहाँ की एक आदिवासी महिला अधिकारी उषा किरण कंडुलना केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल में एक दिन पहले ही आईजी रैंक में प्रोन्नति हुई है। उषा किरण कंडुलना पूरे देश में सीएपीएफ में एकलौती आदिवासी महिला आईजी बनी है। इतना ही नहीं, Jharkhand से आदिवासी पुरुष व महिला अधिकारी में भी केंद्रीय बल में आईजी रैंक में वे इकलौती हैं। धन्यवाद।